नमस्कार, आप देख रहे हैं haryana news और आपके साथ मैं अनु चौधरी और हमारे खास प्रोग्राम हल्ला बोल में आप सभी का स्वागत है। तो हल्ला बोल में आज कोरोना के खिलाफ हल्ला बोलने का समय है, क्योंकि देश में कोरोना वायरस के दैनिक मामलों में लगातार 3 दिन तक दिखी गिरावट के बाद एक बार फिर से बढ़ोतरी दर्ज की गई है। पिछले 24 घंटों के अंदर देश में कोरोना वायरस के मामलों में 18.9% का उछाल आया है और 2,82,000 से ज्यादा नए केस रिकॉर्ड किए गए हैं, जबकि हरियाणा में एक दिन में 8,388 नए corona case मिले हैं और 57,000 से ज्यादा corona case एक्टिव हैं। एक तरफ देश भर में कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, दूसरी तरफ लोगों की लापरवाही अभी भी जारी है। लोग बाजारों और दुकानों में बिना मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाते दिख जाएंगे। ऐसे में सवाल उठता है कि कब तक जारी रहेगी लोगों की लापरवाही। तो ये दो तस्वीरें आपको हम टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। एक तस्वीर जींद की है और दूसरी बल्लभगढ़ की है, जहां पर लोग कतारों में लगे हुए बिना मास्क के। तो ऐसे में कैसे हम कोरोना की तीसरी लहर को रोक पाएंगे, ये बड़ा सवाल है। सवाल हमारे यहां पर यह भी है कि corona case लगातार बढ़ रहे हैं और कब थमेगी लोगों की लापरवाही। बल्लभगढ़ से जो तस्वीरें सामने आ रही हैं वहां पर भी देख सकते हैं आप कि किस तरीके से लोग बिना मास्क के घूम रहे हैं। तो लोग निश्चिंत हो चुके हैं कि कोरोना की तीसरी लहर खत्म हो गई है, लेकिन कोरोना की तीसरी लहर का अंदेशा अभी ये लोग लगा नहीं पा रहे हैं। भले ही लोग वैक्सीनेट जरूर हो गए हैं, वैक्सीन जरूर लगवा ली है, लेकिन वो सुरक्षा चक्र है कोरोना को हराने के लिए। तो ऐसे में सवाल हमारे यहां पर यही है, लापरवाह लोगों पर कैसे लगाम लगेगी, ये बड़ा सवाल है। जो ये लोग बिना मास्क के बाजारों में घूम रहे हैं, अगर इनमें से कोई एक या दो लोग भी संक्रमित होंगे तो वो कितने लोगों को संक्रमण दे के जाएंगे और कोरोना का खात्मा आखिर कैसे होगा, आखिर कब सुधरेंगे लापरवाह लोग और प्रशासन को क्या कदम उठाने चाहिए जिससे ऐसे लोगों पर लगाम लगाई जा सके। हमारे कॉलर मोहन जुड़ चुके हैं। जी मोहन, दीजिए अपनी राय।
मैम, ये आप जो दिखा रहे कोरोना के आंकड़े बड़े हैं। मैं सुबह न्यूज़पेपर पढ़ रहा था सुबह 6 बजे, तो देखा जिस तरीके से आंकड़े बढ़े तो मेरे को भी हैरानी हुई, क्योंकि हम देख रहे थे टीवी में भी लगातार आप दिखा भी रहे लगातार 3-4 दिन से कि कोरोना के केस में गिरावट आई थी, लेकिन जो आज बढ़े हैं तो कहीं ना कहीं हैरानी हुई। एक तरफ केस बढ़ रहे हैं, लापरवाही भी लोगों की बढ़ रही है, जैसा कि आप तस्वीरों में दिखा रहे हैं कि बाजारों में जो है भीड़ है जो है बिना मास्क के नजर आ रही है, सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ा रहे हैं।
तो ये तो आम बात है लोगों के लिए। आप किसी भी बाजार में जाओगे तो ऐसे ही हर बाजार में आपको यही हालात मिलेंगे। किसी भी बाजार में, किसी भी मेन मार्केट में, चाहे वो शहर की हो या गाँव की हो, हर बाजारों का यही हाल है, चाहे महानगरों की हो।
जी।
लेकिन सवाल ये उठता है कि ऐसी जो ये महामारी में जो ये नियमों की धज्जियां उड़ा रही है, तो प्रशासन इन पे एक्शन क्यों नहीं ले रहा? क्योंकि लगातार जो ऐसे केसेस सामने आ रहे हैं, लोग जो है लगातार बिना मास्क के नजर आ रहे हैं, छोटे मोटे चालान कट जाते हैं। इनका फाइनल जो है एक फाइनल एक्शन क्या कब लिया जाएगा जिससे कि दोबारा जो है दूसरा एक अगर किसी पे एक्शन लिया जाता है कि दोबारा इस तरह की जो है धज्जियां ना उड़ाए दोबारा इस नियमों की, तो फाइनल एक्शन लेना होगा।
जी
और साथ ही WHO का भी पढ़ रहा था कि अभी मार्च तक रहेगा पीक, तो अभी तो हमें जो है थोड़ी कहीं ना कहीं जो नियम में अभी छूट दी गई है मनोहर सरकार की ओर से, जिम में जो और स्पा सेंटरों को छूट दी गई है, तो मैं चाहूंगा कि हमारी दुकान, जो मैं दुकान का काम करता हूँ, मेरी राशन की दुकान है, तो चाहूंगा कि उसमें भी थोड़ी छूट दी जाए ताकि हम जो है इस महामारी में अपना जो है भरण पोषण कर सकें।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया अपनी राय देने के लिए। तो आप भी कॉल कर सकते हैं, हमारे नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, कॉल करिए और अपनी राय दीजिए कि ऐसे लापरवाह लोगों पर कब प्रशासन एक्शन लेगा, क्योंकि जिस तरीके से वैज्ञानिकों ने कहा है कि कोरोना की तीसरी लहर पीक पर जनवरी लास्ट या फरवरी के शुरू के हफ्ते में जा सकती है, तो ऐसे में ये लोग जो बिना मास्क के बाहर घूम रहे हैं, ये कोरोना की तीसरी लहर को निमंत्रण जरूर दे रहे हैं। सवाल हमारे यहां पर यही है, प्रशासन द्वारा भले ही पाबंदियां लगाई गई हों, प्रदेश की बात करें तो प्रदेश के 22 के 22 जिले रेड जोन में हैं, लेकिन इन लोगों पर कब लगाम लगाई जाएगी, कब इन पर एक्शन लिया जाएगा, ये बड़े सवाल है। कोरोना के केस लगातार बढ़ रहे हैं, लेकिन लोगों की लापरवाही जो है वो थमने का नाम नहीं ले रही है। लोग बिना मास्क के बाहर निकल रहे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ा रहे हैं, जो कोरोना गाइडलाइन सरकार द्वारा तय की गई है उसकी धज्जियां उड़ाते हुए नजर आ रहे हैं। ये तस्वीर हम आपको प्रदेश के जींद से दिखा रहे हैं, जहां पर लोग कतारों में लगे हुए हैं। बल्लभगढ़ की एक तस्वीर है जहां पर लोग बिना मास्क के नजर आ रहे हैं। महज एक या दो जिले की तस्वीरें नहीं है, प्रदेश के 22 के 22 जिलों में इस तरीके की तस्वीरें नजर आ रही हैं जहां पर लोग बिना मास्क के घूम रहे हैं। ऐसे में सवाल यही उठता है कि हम कोरोना की तीसरी लहर को रोक पाएंगे, क्योंकि जो कहर हमने दूसरी लहर में देखा था वो हालात अब तीसरी लहर में ना उत्पन्न हो, इसके लिए कोरोना की गाइडलाइंस बनाई गई हैं। हमारे कॉलर राहुल जुड़ चुके हैं। जी राहुल, दीजिए अपनी राय।
मैडम इसमें तो यूँ है कि अब लोगों को अपनी जिम्मेवारी समझने की बहुत ज़्यादा जरूरत है, क्योंकि चलो corona के केसेस अब कम जरूर हो रहे हैं, पर फिर भी लोगों की जिम्मेवारी अपनी खुद की बनती है।
जी
अगर कहीं पे जा रहे हैं मास्क पहने, अब कहीं की बात करें मैम, बाजारों में ले लो, कहीं दुकानों में ले लो, लोगों का ये हाल है कि लोग मास्क पहन के राजी नहीं है, उनको अपनी सेहत की खुद फिक्र नहीं है, तो कैसे हम यूँ कह सकते हैं सरकार को हमारी फिक्र होगी। सरकार तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही है कि भाई हाँ <clears throat> आप लोग मास्क पहनो और जितने भी corona की गाइडलाइंस है उनको फॉलो करो, पर यहाँ पे तो लोग खुद ही फॉलो करके राजी नहीं। इसलिए मैम बेसिकली मैं तो यही कहना चाहूंगा कि जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी सरकार की है उतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लोगों की भी है। लोग अपनी जिम्मेवारियों को समझे तब भी हम corona से जीत पाएंगे, अदरवाइज फिर वही 2020 और 2021 वाली हालात फिर हमें 2022 में देखने को मिलेगी।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया अपनी राय रखने के लिए। तो आप भी इनकी तरह कॉल कर सकते हैं, हमारे नंबर आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, कॉल करिए और अपनी राय दीजिए। अपने शहर का हाल बताइए कि क्या आपके शहर में भी इस तरीके की तस्वीरें सामने आ रही हैं और ऐसे लोगों पर प्रशासन कब एक्शन में नजर आएगा। प्रदेश में 6 बजे के बाद दुकानें बंद करने के आदेश भले ही सरकार द्वारा दिए गए हैं, लेकिन जो दिन में लोग कोरोना नियमों की धज्जियां उड़ा रहे हैं, ऐसे लोगों पर कार्रवाई कब की जाएगी? जो लोग बिना मास्क के बाहर निकल रहे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान नहीं रखा जा रहा है, ऐसे लोगों पर कब एक्शन लिया जाएगा? तो बड़े सवाल हमारे यहां पर यही है कि कोरोना के केस लगातार बढ़ रहे हैं, पर लोगों की लापरवाही थमने का नाम नहीं ले रही है। लोग अब भी लापरवाह नजर आ रहे हैं। कोरोना की दूसरी लहर का कहर सबने देखा था कि किस तरीके से स्वास्थ्य सेवाएं बिल्कुल चरमरा गई थी, ऑक्सीजन की किल्लत। तो ऐसे में सवाल यही उठता है कि क्या लोगों को कोरोना के प्रति जागरूक नहीं होना पड़ेगा? अपनी लापरवाही खत्म नहीं करनी पड़ेगी? अपनी जिम्मेदारी नहीं समझनी पड़ेगी? ये बड़े सवाल हैं। कब लोग अपनी जिम्मेदारी समझेंगे और प्रशासन को क्या कदम उठाने चाहिए ऐसे लोगों के खिलाफ? हमारे कॉलर शीतल जुड़ चुकी हैं। जी शीतल, दीजिए अपनी राय।
शुक्रिया मुझे जोड़ने के लिए। सबसे पहले तो मैम ज़रूरी है कि लोगों को जिस हिसाब से केसेस बढ़ रहे हैं उस हिसाब से पहले जो भी नियम है उनका पालन करें, क्योंकि वैसे भी अब सरकार ने भी कह दिया कि 50% के साथ साथ काफ़ी जगह <clears throat> public places को बंद कर दिया। तो इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए लोगों को मास्क और सैनिटाइजेशन तो एक बहुत बेसिक चीज़ अब मान लेनी चाहिए।
जी बहुत बहुत शुक्रिया अपनी राय रखने के लिए। तो आप भी अपनी राय दे सकते हैं और बोल सकते हैं हमारे इस खास प्रोग्राम में हल्ला कि ऐसे लापरवाह लोगों पर कब एक्शन में लिया जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से वैज्ञानिकों ने कहा है अगर एक ओमिक्रॉन से संक्रमित व्यक्ति कम से कम 20 लोगों को संक्रमण दे सकता है, 20 लोगों को संक्रमित कर सकता है, तो ऐसे में सवाल यही उठता है कि ये कतारों में जो लोग खड़े हुए हैं डेल्टा प्लस से ओमिक्रॉन 6 से 7 गुना ज्यादा घातक है। अगर इनमें से कोई भी एक या दो इंसान अगर कोरोना संक्रमित हुए ओमिक्रॉन वेरिएंट से, तो वो कितने लोगों को संक्रमण देके जाएंगे? तो ऐसे लापरवाह लोगों पर कब एक्शन लिया जाएगा, ये बड़े सवाल है। क्योंकि बात करें, भले 3 दिन कोरोना के केसेस में गिरावट दर्ज की गई थी, लेकिन आज फिर 24 घंटे में 2,82,000 से ज्यादा केस दर्ज किए गए हैं। और कल के तुलना की बात करें तो 18.9% से ज्यादा केसेस पिछले 24 घंटे में आए हैं। तो सवाल हमारे यहां पर यही है कि कोरोना के केस लगातार बढ़ रहे हैं। वैज्ञानिकों ने भी जताया है कि जनवरी के लास्ट वीक में या फरवरी के शुरू के हफ्ते में कोरोना की लहर पीक पर जा सकती है। तो ऐसे में ये लोग कब अपनी जिम्मेदारी समझेंगे, कब जागरूक होंगे? ऐसे लोगों पर प्रशासन को क्या सख्त नहीं होना चाहिए जो खुद तो संक्रमित होंगे, दूसरों को भी संक्रमण देकर जाएंगे? हमारे कॉलर ऋषभ जुड़ चुके हैं। जी ऋषभ, दीजिए अपनी राय।
सबसे पहले एक बात बोलना चाहता हूँ।
जी
देखिए, एक चीज बोला गया है, सावधानी हटी दुर्घटना घटी। हाँ मैम, तो इससे कोविड को लेकर सबको सावधान रहना पड़ेगा और सबको सतर्क रहना पड़ेगा।
जी
ऐसा नहीं है कि ओमिक्रॉन खतरे में नहीं है, ओमिक्रॉन बहुत ज्यादा खतरनाक है और लोग इससे संक्रमित होंगे तो उन्हें फायदा नहीं, उन्हें नुकसान ही होगा। लोगों को समझना होगा। लेकिन बढ़ता जो कोविड जितना थे, आज ही देखा जाए तो 2,83,000 के करीब केसेस आए हैं कोरोना के टोटल। तो मैम इससे सतर्क रहना है और लोगों को सावधानी रखनी है। प्रशासन सरकार अपनी तरफ से पूरी मदद कर रहे हैं लोगों के साथ, लोगों को जागरूक करना है और लोग जागरूक रहें। लगातार आप भी चला रही हैं इस मुद्दे पर कई दिन से।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया अपनी राय रखने के लिए। तो आप भी कॉल कर सकते हैं इनकी तरह और आप भी अपनी राय दे सकते हैं, सुझाव दे सकते हैं कि किस तरीके से ऐसे लोगों पर कार्रवाई करनी चाहिए। हमारे सवाल यहां पर यही है कि कोरोना के केसेस लगातार बढ़ रहे हैं, लेकिन लोगों की लापरवाही थमने का नाम नहीं ले रही है। अब लोग निश्चिंत होकर बैठे हैं कि हम वैक्सीनेट हो चुके हैं, दोनों वैक्सीन हमने लगा ली है, हमें कोरोना नहीं हो सकता। लेकिन इन लोगों को कौन समझाए कि सिर्फ वैक्सीन एक सुरक्षा चक्र है, उसके बावजूद भी कोरोना हो रहा है लेकिन कम सिम्टम्स नजर आ रहे हैं या रिकवरी जल्दी कर रहे हैं। तो सवाल हमारे यहां पर यही है कि लापरवाह लोगों पर कैसे लगाम लगेगी। भले ही पुलिस प्रशासन द्वारा सख्त एक्शन लिया जा रहा है, चालान काटे जा रहे हैं लोगों के, बिना मास्क के जो लोग नजर आ रहे हैं उनके चालान काटे जा रहे हैं, लेकिन यहां पर जो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जींद से और बल्लभगढ़ से, यह तस्वीरें अपने आप बयां कर रही है कि लोग कितने लापरवाह हैं इस संक्रमण को लेकर।
तो लापरवाह लोगों पर कब लगाम लगेगी, कब ऐसे लोगों पर एक्शन लिया जाएगा, प्रशासन को क्या कदम उठाने चाहिए? क्योंकि भले ही प्रदेश में यह कहा गया है कि प्रदेश सरकार ने यह कहा है कि जो लोग भी बिना मास्क के नजर आते हैं उनके चालान काटे जाए, लेकिन ये लापरवाह लोग अब भी नहीं समझ रहे हैं कि कोरोना की तीसरी लहर हमारे मुहाने पर आकर खड़ी हुई है। हमारे कॉलर राहुल जुड़ चुके हैं। जी राहुल, दीजिए अपनी राय।
मैम पहले तो राधे राधे सभी दर्शकों को और सबको कहूँगा कि नियमों का पालन करें, जो भी सरकार ने जो भी नियम बना रखे उसका पालन करें, क्योंकि हमने पहली और दूसरी लहर में देखा किस तरीके से लाइनें लगी हुई थी, कतारें लगी हुई थी, ऑक्सीजन को लेकर, दवाओं को लेकर।
जी जी
मेरे पे खुद हजारों कॉल आए हैं बंदोबस्त करवाने के लिए। तो वो समय जो है बड़ी जल्दी भूल जाते हैं। एक तो हमारे भारतीयों की आदत इतनी ऐसी खराब है, पुरानी चीजें बड़ी जल्दी भूल जाते हैं, चाहे वो खराब दौर रहा हो या अच्छा दौर हो, हम सीख नहीं लेते चीजों से। तो पहली दूसरी लहर को भी ज्यादा समय नहीं हुआ, इतनी लाइनें देखी थी, ऑक्सीजन के लिए मर रहे थे लोग।
जी
अब बीता वो हल्का सा समय नहीं हुआ, वापसी जो है वही हमने जो है वही लापरवाही बरतनी शुरू कर दी है, वही बाजारों में बिना मास्क के नजर आ रहे, बिना सोशल डिस्टेंसिंग के नजर आ रहे। तो ये इसमें प्रशासन।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया अपनी राय रखने के लिए। तो हम भी लगातार आपसे haryana news ये अपील कर रहा है कि प्लीज कोरोना की जो तीसरी लहर है उसको आने से रोकने के लिए हमारी और आपकी जिम्मेदारी पूरी पूरी बनती है। जो सरकार द्वारा कोरोना गाइडलाइंस जारी की गई हैं उनकी प्लीज पालना करें, ताकि जो तीसरी लहर का अंदेशा जताया गया है हम उसको रोक सकें। क्योंकि पिछले 24 घंटे में सबसे ज्यादा corona case दर्ज किए गए हैं, 2,82,000 से ज्यादा, और मौतें भी 441 लोगों की मौत हुई है कोरोना की वजह से। ऐसे में सवाल यही उठता है कि लोग अब भी क्यों लापरवाही बरत रहे हैं। देश के सभी राज्य इसकी चपेट में हैं, लगातार केसेस बढ़ रहे हैं। प्रदेश की बात करें तो प्रदेश में भी पिछले 24 घंटे में 12 लोगों की मौत हुई है कोरोना की वजह से। आंकड़ा लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन जिस तरीके से आंकड़ा बढ़ रहा है लोगों की लापरवाही भी बढ़ती हुई नजर आ रही है। लोग भूल चुके हैं कि हमें मास्क भी लगाना है, लेकिन उन्हें यह याद रखना चाहिए कि मास्क हमारे परिधान का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। जब भी हमें बाहर जाना है तो हमें मास्क लगाना ही है। तो सवाल हमारे यहां पर यही है कि कोरोना के केस लगातार बढ़ रहे हैं, लेकिन लोगों की लापरवाही उससे ज्यादा बढ़ रही है। लोग उससे ज्यादा लापरवाह नजर आ रहे हैं। लोग बिना मास्क के सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाते हुए नजर आ रहे हैं।
तो लापरवाह लोगों पर कब एक्शन लिया जाएगा, ये बड़े सवाल हैं। कोरोना से डरना जरूरी है, क्योंकि देश में पिछले 24 घंटे में सबसे ज्यादा केस दर्ज किए गए हैं, तो ऐसे में सावधानी बरतना बहुत जरूरी है। हमारे कॉलर रोहित जुड़ चुके हैं। जी रोहित, दीजिए अपनी राय।
जैसे हम जिस प्रकार से देख रहे हैं कि जैसे जैसे केस थमते जा रहे हैं, उसी प्रकार से लोगों की लापरवाही भी सामने आ रही है।
जी।
क्योंकि लोगों को जब खबरें मिलती हैं कि कल के मुताबिक आज केस कम आए हैं, तो लोग उसे खुशी का माहौल बना लेते हैं। उन्हें लगता है कि अब हम रिहा हो गए, एक तरह से उन्हें आज़ादी लगने लगती है और वो ऐसी चीज़ें करने लगते हैं जिससे परेशानियां और बढ़ जाती हैं। तो ऐसे ही केसेस जब कम हुए हैं तो लोगों ने ऐसी लापरवाही करना शुरू कर दिया है। दोबारा से वो इन्हीं चीज़ों का लागू करने लगे हैं, वो बिना मास्क के बाहर घूमने लगे हैं और वो कोविड गाइडलाइंस का फॉलो नहीं करने लगे हैं, जिससे एक तरह से हम देखें कि केसेस और बढ़ने की संभावनाएं बन जाती है उनकी लापरवाही की वजह से।
जी
हालांकि सरकार जो है इस पे उचित फैसले ले रही है, पर लोग इस चीज़ से बिल्कुल जागरूक नहीं हो रहे हैं और फिर भी वो इस महामारी के डर को बिल्कुल नहीं समझ रहे हैं और इसके बावजूद वो ऐसी चीज़ें फिलहाल भी कर रहे हैं जिनसे ये बीमारी और बढ़ सकती है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया अपनी राय रखने के लिए। तो आप भी अपनी राय दे सकते हैं, हमारे नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, कॉल कर सकते हैं, अपनी राय दे सकते हैं, सुझाव दे सकते हैं ऐसे लापरवाह लोगों के खिलाफ, कैसे लापरवाह लोगों का क्या करना है, किस तरीके से इन पर एक्शन लेना है। बड़े सवाल हमारे यहां पर यही है कि कोरोना के केसेस लगातार बढ़ रहे हैं, लेकिन उससे ज्यादा लोगों की लापरवाही नजर आ रही है। भले ही प्रदेश में 6 बजे के बाद सुबह 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू लगाया गया है, लेकिन जो लापरवाही दिन में नजर आ रही है, कैसे में हम कोरोना की तीसरी लहर को रोक सकते हैं, ये बड़ा सवाल है। तो आप भी कॉल कर सकते हैं और अपनी राय दे सकते हैं कि कोरोना के केस लगातार बढ़ रहे हैं, लेकिन उससे ज्यादा लोगों की लापरवाही बढ़ती हुई नजर आ रही है और लापरवाह लोगों पर कैसे लगाम लगेगी, ये बड़ा सवाल है। कैसे ये लोग सुधरेंगे जो बिना मास्क के, बिना सोशल डिस्टेंसिंग के नजर आ रहे हैं, और आखिर प्रशासन को क्या कदम उठाने चाहिए ऐसे लोगों के खिलाफ। भले ही पुलिस द्वारा 500 रुपए का चालान काटा जा रहा है, लेकिन लोग अब भी सुधरते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। ये तस्वीरें भी साथ साथ में हम आपको दिखा रहे हैं। जींद की ये तस्वीरें हैं, बल्लभगढ़ से ये तस्वीरें हैं, लेकिन महज एक या दो जगह की तस्वीरें नहीं हैं। प्रदेश के हर जिले से ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं जहां पर लोग बिना मास्क के नजर आ रहे हैं। हमारे कॉलर करण जुड़ चुके हैं। जी करण, दीजिए अपनी राय।
देखिए, लोग ना दरअसल हो क्या रहा है ना कि लोग corona को बिल्कुल हल्के में ले रहे हैं, है ना।
जी
और ये एक पूरी सराउंडिंग पे ही ऐसा असर देखा जा रहा है, जैसे फर्स्ट वेव आई, फिर सेकंड वेव आई, तो लोगों में थोड़ा डर था, वहाँ भी खौफ का माहौल था।
जी।
लेकिन अब जब थर्ड वेव जब आ रही है तो लोग ना एक काफी इसको आप कह सकते हो कि अभ्यस्त हो गए हैं corona के, लाइक उन्होंने ना एक काइंड ऑफ उस corona के साथ जीना, अपने आप को एडजस्ट करना शुरू कर दिया है। वो corona उनकी जिंदगी का एक पार्ट काफी हद तक बन गया है। तो लोगों को लगता है कि अब ये कोई खास बीमारी नहीं रही और ये उतना जानलेवा नहीं है, और उन लोगों ने क्या किया, डरना बंद कर दिया है।
जी,
और आप
बहुत बहुत शुक्रिया अपनी राय रखने के लिए। हमारे कॉलर बलदेव जुड़ चुके हैं। जी बलदेव, दीजिए अपनी राय।
सर ये टॉपिक क्या है,
लगातार corona के केसेस बढ़ रहे हैं, लेकिन लोगों की लापरवाही भी लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है।
इसके बारे में कहना चाहूंगा कि लोगों की, आप कह रहे हो लोगों की लापरवाही नहीं, हमारे नेताओं की लापरवाही है जो लोगों को इकट्ठा करते हैं। क्यों करते हैं इकट्ठा? जब जैसे नेता होंगे वैसे ही प्रजा होगी। तो इसलिए आप ये मत कहा करो भी लोग करते हैं, लोग तो ऊपर का। आप ये बताओ, वरना आपके इन चैनलों पर विज्ञापन क्यों दिए जाते हैं? विज्ञापन इसीलिए दिए जाते हैं भाई उसको देख के वो करें। तो जैसे हमारे नेता करते हैं वैसे ही पब्लिक करती है। तो पहले तो नेताओं को इसमें वो करना चाहिए। इसके बारे में यही कहना चाहूंगा।
जी बहुत बहुत शुक्रिया अपनी राय रखने के लिए। हमारे कॉलर रघुवीर जुड़ चुके हैं। जी दीजिए अपनी राय।
एक बात बताना चाहता हूँ कि देखिए कोविड का जो केसेस है यहीं पे प्रदेश में नहीं, जिले में नहीं, हर देश में हर जगह ये बढ़ता चला जा रहा है और इसके साथ ना लोग जीना सीख गए हैं, इसलिए इसे हल्के में लेने लगे हैं।
जी
हालांकि ये बहुत खतरनाक संक्रमण है और जो इसे एक बार हो जाए तो हृदय से लेकर हर बॉडी के पार्ट तक बहुत इफेक्ट करता है।
जी
लाइक इसे प्रधानमंत्री का एक भाषण था, जान भी जहान भी, तो उससे ये जोड़ने लगे हैं कि कोविड के साथ जीना पड़ेगा। अगर मैम अगर कोविड के में लॉकडाउन वगैरह लगता है, अगर ये सब होता है तो लोगों को व्यापार पे, व्यवसाय पे बहुत जगह इफेक्ट पड़ेगा। हाँ, लेकिन कहीं ना कहीं इस चीज को उन्हें ध्यान रखना चाहिए कि वही मार्केट जा रहे हैं। अभी देख रहा था मैं टीवी स्क्रीन पे कितनी लंबी लंबी लाइनें लग रही है।
जी
हालांकि ये बल्लभगढ़ हो गया, आपका फरीदाबाद साइड हो गया, गुड़गांव हो गया, सोनीपत हो गया, कई जगह ऐसे चीजें देखने को मिल रहे हैं लगातार। तो लोगों को खुद से सतर्क होना चाहिए, खुद से करना पड़ेगा।
जी
गवर्नमेंट क्या करे, गवर्नमेंट सिर्फ लोगों को जागरूक कर सकती है। आप भी क्या कर सकते हैं, लोगों को जागरूक कर सकते हैं, ना कि उन्हें जाकर हम सतर्क कर सकते हैं। उन्हें खुद से समझना, लोग उसके साथ जीने लगे हैं, जैसे उन्हें कोई डर ही नहीं है।
जी
अभी फर्स्ट वेव आया था, सेकंड वेव आया था, सेकंड वेव में देखा था कि क्या हाल हुआ था कोविड को लेकर, क्योंकि थर्ड वेव अभी ब्राजील, अमेरिका, ये सब जगह जगह, दक्षिण अमेरिका देखा गया था। माना जा रहा है कि भारत में भी वीक इसका वीक आया था कि कम होने लगे, लेकिन सडनली देखो तो एक बार ग्राफ बढ़ के फिर से कम होने, फिर से ग्राफ सडनली बढ़ गए, ये लगातार इसका जारी है प्रकोप मैम।
जी
तो इससे लोगों को सुरक्षित होना है और खुद को सतर्क रहना है मैम।
जी बहुत बहुत।